प्रातःकालीन स्वर्णिम सूर्योदय का ध्यान करते हुए गायत्री महामंत्र का उच्चारण करेंगे। नेत्र बंद करें, कमर सीधी करके बैठें। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुरेव महेश्वरः गुरुरेव साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः। अखण्डमण्डलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। आप सभी बहनों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। प्रांतीय युवा प्रकोष्ठ छत्तीसगढ़ की ओर से आप सबका अभिनंदन है, स्वागत है। कन्या कौशल शिविर के क्रमशः हम आगे बढ़ते जा रहे हैं उनके विभिन्न व्याख्यानों में। आज जो विषय हमारा है वो विषय सुखी जीवन का आधार के ऊपर है। और सुखी तो सभी रहना चाहते हैं, लेकिन वास्तव में सुखी कैसे रहा जाए, क्या कैसे जीवन जिया जाए, क्या विचार किया जाए, कैसी जीवन शैली हो, चिंतन शैली हो, हमारा जीवन जो है सुखमय होगा या दुखमय, इस बात पर निर्भर करता है। लेकिन हम चाहते तो हैं सुखी रहना, परंतु हमारा हमारा जीवन दर्शन और जीवन शैली ये दोनों ही उस तरीके के नहीं होता। आज हम कोशिश करेंगे कि हमारे अनेक प्रश्नों के निदान, अनेक समस्याओं के समाधान ये एक ही, जैसे कहते हैं सौ ताले की एक चाबी, इस प्रकार से हो सकता है क्या? तो निश्चित रूप से हमारी भारतीय संस्कृति बड़ी समृद्ध है और भारतीय संस्कृति के मूल में जो हमारा चिंतन शैली, हमारा जीवन दर्शन है, ये हमें इस ओर संकेत करता है कि हमारा जीवन कैसे हो। तो इसी बात पर आज फोकस करते हुए हमारी क्लास है सुखी जीवन का आधार और वो गायत्री और यज्ञ। बहनों, जब हम कहते हैं गायत्री और यज्ञ तो ऐसा लगता है कि कोई बहुत बड़ा विषय है और कहीं अलग से कोई गायत्री आ गई, तैंतीस करोड़ देवी देवता के बाहर वाली आ गई, ऐसा कुछ महसूस होता है। वैसे यज्ञ कहते हैं तो लगता है कि अरे ये तो बड़ा फसाद है और गायत्री परिवार के लोग करते हैं यज्ञ, तो इतना बड़ा झमेला कौन करेगा, इस प्रकार की बातें लगती हैं। लेकिन यदि इसके बारे में गंभीरता से विचार करें तो समझ में आएगी बात कि यही हमारे जीवन को सुखमय बनाने का, यही हमारे जीवन की सारी समस्याओं का समाधान करने का और यही हमारा वास्तविक मित्र है।
हमारी सारी समस्याओं का समाधान इसमें छुपा हुआ है। इसलिए कहा गया है सुखी जीवन का आधार गायत्री और यज्ञ। यदि हम गायत्री के बारे में समझना चाहें तो उसको समझने से पहले हम देखें कि क्वेश्चन करें आप देखिए, प्रश्न ये है, हमारे जीवन में दुख क्यों आता है? क्यों हम दुखी हैं? जबकि कहा जाता है, हम सबने सुन रखा है कि मनुष्य स्वयं परमात्मा का अंश है, ईश्वर अंश जीव अविनाशी। बीज रूप में परमात्मा में जो शक्तियाँ हैं, वो सारी की सारी शक्तियाँ मनुष्य के भीतर विद्यमान हैं। मनुष्य स्वयं परमात्मा का अंश है तो वो तो दुखनाशक है, वो स्वयं सुख स्वरूप है। सच्चित आनंद कहते हैं, सच्चिदानंद कहते हैं, तो वो तो आनंद स्वरूप है, सत्य स्वरूप है, चैतन्य है, फिर उसमें दुख का तो लेश मात्र भी नहीं होना चाहिए। लेकिन व्यवहारिक जीवन में देखने में आता है कि सारे मनुष्य प्राणी हम सब जो हैं वो त्राहिमाम त्राहिमाम दुख के मारे संत्रस्त रहते हैं। अनेक प्रकार के संकट, शरीर पर अलग संकट है, मनोदशा पर अलग संकट है, घर परिवार में अलग संकट है, नाना प्रकार के संकट अगर उनकी सूची बनाई जाए तो बड़ी मुश्किल है, सूची नहीं बना पाएँगे हम। डीप में जाकर के अगर उसका कारण ढूंढते हैं कि क्या कारण है दुखी होने का, एकमात्र कारण है अगर उसके मूल में जाते हैं तो कि हम मनुष्यों की दुर्बुद्धि, गलत दृष्टिकोण की सोच, हमारा दृष्टिकोण जो होना चाहिए सही सही सोच होनी चाहिए, वो सोच नहीं होता है, गलत दृष्टिकोण हम लगा करके विचार करते हैं। विचार करने का हमारा तरीका ही गलत होता है, जीवन जीने की गलत रीति नीति अपनाते हैं, जीवन जीने का ढंग हमारा गलत होता है और इस कारण से हम दुखी होते हैं। अगर मानव जीवन को सुखी बनाने की बात सोची जाए और यदि सर्वतोमुखी सर्वतोभावेन सुखमय जीवन अगर जीना है और सोचें कि इसका की फार्मूला क्या हो सकता है, उपाय क्या है, तो उसके उपाय में एक ही बात आती है जो भारतीय संस्कृति में मुख्य रूप से रेखांकित की गई है कि एक तो है जीवन विद्या से जीवन विद्या, जीवन विद्या से हम अपनी दुर्बुद्धि का नाश करके उसके स्थान पर सद्बुद्धि को स्थापित करें, और सद्बुद्धि स्थापित की जाए तो उस वही का दूसरा मतलब होता है आध्यात्मिक भाषा में, वो है गायत्री। कुछ और नहीं है गायत्री। दुर्बुद्धि को जब नष्ट करेंगे, दुर्बुद्धि जब अपना पलायन कर लेगी और सद्बुद्धि उसके स्थान पर स्थापित होगी तो सोचने का तरीका बदल जाएगा, अपने आप जीवन सुखी हो जाएगा। दूसरी बात, सही सही जीवन शैली अर्थात कार्य करने का सही तरीका, जीवन को जीने का एक सही तरीका। तो जिसे हम कहते हैं जीवन विद्या या गायत्री, वो विचार है, विचार करने का तरीका है, वो सिद्धांत है, और जिसे हम जीवन शैली कहते हैं वो कार्य है, कर्म करने का तरीका है। गायत्री सैद्धांतिक पक्ष है, ये सही दिशा में सोचने विचारने के लिए प्रेरित करती है, एक सही जीवन दर्शन प्रदान करती है कि वास्तव में हमारा जीवन होना कैसा चाहिए, एक फिलॉसफी देती है, सही विचार प्रदान करती है। लेकिन ये सैद्धांतिक पक्ष है।
अब उस सैद्धांतिक पक्ष को क्रियान्वित करने के लिए, जो जिसको व्यवहारिक पक्ष कह सकते हैं, जब उसका क्रियान्वयन होता है तो वही जो है वो यज्ञ पक्ष है। मतलब जीवन को जीने का सही तरीका, सही पद्धति, यज्ञ जीवन पद्धति। हमारे भारतीय संस्कृति में यज्ञ जीवन पद्धति बताई गई है। यज्ञ का सही जो तात्पर्य है वो है परोपकारमय जीवन, त्यागमय जीवन, यही जीवन यज्ञ जीवन कहलाता है। और यही जीवन की पद्धति जो है वो वास्तव में हमें सुख प्रदान करती है। हमारे शास्त्रों में कहा गया है, तेन तक तेन भुंजिता, अर्थात त्याग करके भोग करें, ये जीवन का कर्म पक्ष है। तो ये जो व्यवहारिक और सैद्धांतिक पक्ष जो है जीवन का, उसको हम वीडियो के माध्यम से देखें। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि जिसे हम गायत्री कहते हैं, तो गायत्री का दार्शनिक पक्ष तो बहुत कुछ सुनने को मिलता है, लेकिन आज की पीढ़ी हमारी वैज्ञानिक पक्ष को समझती है। और वैज्ञानिक पक्ष को जब हम सामने लाते हैं तो एकदम से समझ में आती है बात, तो उसे हम समझेंगे, देखें कि क्या है।
दुनिया का सबसे शक्तिशाली यदि कोई मंत्र है तो वो है गायत्री मंत्र। जी हाँ, ये बात एक रिसर्च के द्वारा सामने आई है। एक American scientist doctor Howard Stengel ने संसार के सभी धर्म संप्रदायों में प्रचलित प्रार्थनाओं व विभिन्न प्रकार के मंत्रों को इकट्ठा करके उन पर रिसर्च की है। इस रिसर्च के पीछे डॉक्टर हावर्ड का उद्देश्य यह जानना था कि संसार भर में प्रचलित इन प्रार्थनाओं और मंत्रों से निकलने वाली साउंड वेव्स का ह्यूमन बॉडी और ब्रेन पर क्या इफ़ेक्ट होते हैं। साथ ही यह भी कि कौन सी प्रार्थना या मंत्र की फ्रीक्वेंसी यानी ध्वनि तरंगों के कंपन की दर सबसे ज़्यादा है। इस प्रार्थना की शोध के लिए कई वर्षों तक उन्हें इसकी स्टडी करनी पड़ी और जो डेटा उन्होंने इकट्ठा किया है उसकी फिजियो लाइब्रेरी में जाँच की। इस रिसर्च के अनुसार उन्होंने पाया कि भारत देश में प्रचलित गायत्री मंत्र ही एक ऐसा मंत्र या प्रार्थना है जिसकी फ्रीक्वेंसी दुनिया की तमाम प्रार्थनाओं और मंत्रों से कई गुना अधिक है। जी हाँ, डॉक्टर हावर्ड के अनुसार गायत्री मंत्र की फ्रीक्वेंसी प्रति सेकंड एक लाख दस हजार साउंड वेव्स है, जो कि बहुत ज़्यादा है। सभी मंत्रों में गायत्री मंत्र सबसे पावरफुल मंत्र साबित हुआ है। डॉक्टर हावर्ड ने एक और बड़ी बात का खुलासा किया है कि संसार की जितनी भी प्रार्थनाएँ और मंत्र हैं, यहाँ तक कि भारत के और जितने भी मंत्र हैं, उन सभी से निकलने वाली साउंड वेव्स पर्वताकार रेखाओं की शेप में चलती हैं। जिस तरह से पहाड़ियों या पर्वतों की स्ट्रक्चर होती है, उसी शेप में ये साउंड वेव्स चलती है। केवल गायत्री मंत्र ही एक ऐसा मंत्र है जिससे निकलने वाली साउंड वेव्स बिल्कुल सीधी और ऊपर की ओर चलती है। इसका कारण उन्होंने गायत्री मंत्र की असाधारण फ्रीक्वेंसी को दिया है और इसे उन्होंने यूनिवर्सल प्रेयर कहा है। यूनिवर्सल प्रेयर अर्थात सार्वभौम प्रार्थना, जिसे संसार के सभी धर्म संप्रदाय एक मत से स्वीकार कर सके।
क्योंकि इस मंत्र में कोई देवी देवता या कोई भी धर्म संप्रदाय का नाम नहीं है और न ही धर्म विशेष को बिलोंग करता है। इस मंत्र में भगवान से सबके लिए सद्बुद्धि की प्रार्थना की गई है। डॉक्टर हावर्ड की रिसर्च के अनुसार व्यक्ति अपने इंटेलिजेंस कोशंट को अर्थात आईक्यू को हिंदी में कहें तो बौद्धिक क्षमता को कई गुना विकसित कर सकता है। ऐसी ही एक रिसर्च जर्मनी की हैमबर्ग यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिक डॉक्टर्स ने किया है। हैमबर्ग यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिकों के अनुसार गायत्री मंत्र केवल शब्द शब्दों का उच्चारण मात्र ही नहीं है, बल्कि उसके साथ अनेकानेक भावी अभिव्यंजनाएँ, संवेदनाएँ, प्रेरणाएँ एवं शक्ति भी जुड़ी हुई है, जिसका प्रभाव क्रमबद्ध रूप से शरीर के विभिन्न अंगों व प्रत्यंगों पर पड़ता है। रिसर्च में उन्होंने पाया कि गायत्री मंत्र का ध्वनि प्रवाह समुद्र की गहराइयों में चलने वाली जल धाराओं की तरह तथा ऊपर आकाश में उड़ने वाली हवाओं की परतों की तरह हलचलें उत्पन्न करता है, जिसका इफेक्ट शरीर के विद्यमान ग्रंथियों पर पड़ता है, जिनमें से कई प्रकार के हार्मोन स्रावित होते हैं। इन वैज्ञानिकों का यह भी दावा है कि गायत्री मंत्र जपने से उसी प्रकार के हार्मोन शरीर में तीव्र गति से स्रावित होने लगते हैं, जो किसी बात की बहुत ज़्यादा खुशी होने पर हुआ करते हैं। गायत्री मंत्र विद्यार्थियों के लिए एक वरदान है। जिन स्टूडेंट्स को कोई बात याद नहीं रहती या फिर किसी बात को जल्दी भूलने की आदत होती है, वे यदि रोज नियमित रूप से और नियमित संख्या में गायत्री मंत्र का जप करें तो कुछ ही महीनों में उनकी स्मरण शक्ति में भारी बदलाव होना शुरू हो जाता है और उनका इंटेलेक्चुअल पावर बढ़ता हुआ चला जाता है। ऐसा ही एक रिसर्च भारत की एम्स यूनिवर्सिटी अर्थात All India Institute of Medical Science New Delhi ने के एक डॉक्टर व आईआईटी के एक वैज्ञानिक प्रोफेसर ने किया है। इनकी सन उन्नीस सौ अट्ठानवे से गायत्री मंत्र पर शोध जारी थी। हाल ही में इन्होंने इसका खुलासा भारत के एक बड़े चैनल जी न्यूज़ पर किया है। जी न्यूज़ के चीफ एडिटर सुधीर चौधरी ने स्वयं डीएनए एनालिसिस में इस बात को पूरी दुनिया में दिखाया है। एम्स यूनिवर्सिटी दिल्ली ने इस रिसर्च के लिए 25 से 30 वर्ष की एज ग्रुप के लोगों को शामिल किया और उन्हें दो ग्रुपों में बांट दिया। एक ग्रुप को 9 महीने तक गायत्री मंत्र के 108 मंत्र जपने दिया गया और दूसरे ग्रुप को गायत्री मंत्र का जप नहीं करने दिया गया। इस प्रकार 9 महीने बाद दोनों ग्रुप के लोगों की एमआरआई जांच की गई। एमआरआई अर्थात मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग, जिसको हिंदी में चुंबकीय अनुनाद प्रतिबिंबन कहते हैं। यह चिकित्सा प्रतिबिंबन की एक तकनीकी है जिसमें एमआरआई के द्वारा शरीर के अंगों का चित्र प्राप्त करने के लिए प्रबल चुंबकीय क्षेत्र तथा रेडियो तरंगों का प्रयोग किया जाता है। इसे चुंबकीय अनुनाद टोमोग्राफी या फिर एमआरटी भी कहते हैं। पाँच हफ्तों तक किए गए इस एमआरआई की मदद से ये नतीजे निकला कि जिन लोगों ने गायत्री मंत्र का जप किया था, उनका दिमाग बहुत ही शांत, जागृत हो चुका था। जो लोग गायत्री मंत्र का जप कर रहे थे, उनके शरीर में खुशी के वक्त पैदा होने वाले हार्मोन्स बढ़ रहे थे। इस प्रकार का एक हार्मोन्स है गावा। इस हार्मोन्स के कम होने पर नींद नहीं आती और टेंशन, डिप्रेशन व स्ट्रेस जैसी बीमारियाँ पैदा होती है। लेकिन गायत्री मंत्र जप करने से दूसरे ही हफ़्ते में गावा हार्मोन्स आश्चर्यजनक तेज़ी से बढ़ने लगा और दिमाग में सक्रियता बढ़ाने वाले हार्मोन्स की मात्रा पहले की तुलना में कई गुना ज़्यादा हो गई। इस प्रकार पाँच वर्ष बाद इसके डेटे का अध्ययन किया गया। इस डेटे का अध्ययन करने के बाद दिमाग के अगले वाले हिस्से में बदलावों का विश्लेषण किया गया। दिमाग के इस हिस्से को प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स कहा जाता है। दिमाग के इस हिस्से का काम है प्लानिंग बनाना, प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन निकालना, अवेयर रहना। इस प्रकार एमआरआई के द्वारा जिन स्टूडेंट्स ने गायत्री मंत्र का जप किया था, उनके दिमाग की सक्रियता की जाँच करके यह पुष्टि की गई है कि गायत्री मंत्र के जप से दिमाग की बौद्धिक क्षमता का कई गुना विस्तार किया जा सकता है। अब प्रश्न ये उठता है कि गायत्री मंत्र का ब्रेन पर इफ़ेक्ट कैसे पड़ता है। इस बात को समझने के लिए हमें यह जान लेना चाहिए कि गायत्री मंत्र का चयन ध्वनि विज्ञान के आधार पर किया गया है। इसके अर्थ से कोई मतलब नहीं होता है। गायत्री मंत्र का अर्थ तो साधारण सा है, इसमें केवल भगवान से सद्बुद्धि की प्रार्थना की गई है। इस प्रकार का अर्थ व्यक्त करने वाले तो हजारों मंत्र और प्रार्थनाएँ संसार भर में भरी पड़ी हैं। यहाँ तक कि हिंदू धर्म में भी सैकड़ों मंत्र ऐसे हैं जो इसी अर्थ को व्यक्त करते हैं। लेकिन वैज्ञानिकों के अनुसार जो फ्रीक्वेंसी गायत्री मंत्र की है, उसके समकक्ष कोई भी मंत्र साबित नहीं हुआ है। गायत्री मंत्र में 24 अक्षर होते हैं और ये 24 अक्षर ही शक्ति के स्रोत हैं। इन 24 अक्षरों को इस ढंग से अरेंज किया गया है कि शरीर में स्थित चक्रों व ग्रंथियों पर क्रमबद्ध रूप से प्रभाव पड़ता है, जिससे इस प्रकार के हार्मोन्स क्रिएट होते हैं और शरीर में स्फूर्ति, उत्साह और पॉजिटिविटी को बढ़ाकर नेगेटिविटी को ख़त्म कर देते हैं। गायत्री मंत्र बोलने से इफ़ेक्ट कैसे पड़ता है, इस बात को भारतवर्ष के महान आचार्य और गायत्री मंत्र के सिद्ध साधक पंडित श्री राम शर्मा ने अपनी किताब उपासना के दो चरण जप और ध्यान में बहुत ही साइंटिफिक तरीके से समझाया है।
इन्होंने इस बात को समझाने के लिए एक टाइपराइटर का उदाहरण दिया है। जिस तरीके से एक टाइपिस्ट टाइपराइटर पर कोई भी की दबाता है तो उसी से संबंधित अक्षर पेपर पर छप जाता है। ठीक उसी प्रकार हमारे शरीर में भी मुख को टाइपराइटर मान सकते हैं और मंत्र के उच्चारण को की दबाना, जिसकी वजह से उत्पन्न होने वाला शक्ति प्रवाह नाड़ियों और तंतुओं के माध्यम से सूक्ष्म ग्रंथियाँ, जिनमें गले के पास थायराइड ग्रंथि, मस्तिष्क में पीयूष ग्रंथि, अधिवृक्क ग्रंथि, अग्नाशय ग्रंथि आदि तक पहुँचता है और उन्हें झकझोर कर एक्टिव करने में संलग्न होता है। गायत्री मंत्र का साउंड इफ़ेक्ट क्या है? कई लोगों के मन में यह प्रश्न होता है कि क्या ध्वनि में भी पावर होता है? जी हाँ, हमें जान लेना चाहिए कि आर्मी जब परेड करती है तो पैर मिलाकर चलने पर ध्वनि प्रभाव उत्पन्न होता है और उस ध्वनि प्रभाव में एक क्रमबद्धता होती है जिससे कंपन उत्पन्न होता है, जिसकी वजह से पुल भी टूट सकते हैं और भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है। इसीलिए जब सेना परेड करती हुई किसी पुल पर गुजरती है तो उन्हें परेड करने से मना कर दिया जाता है। ठीक इसी प्रकार गायत्री मंत्र के क्रमबद्ध लगातार उच्चारण से उसी प्रकार का तालक्रम उत्पन्न होता है और उस कंपन के कारण शरीर के अंतर संस्थानों में विशिष्ट हलचल उत्पन्न होती है। इन हलचलों से हमारी प्रसुप्त शक्तियों का जागरण होने लगता है और व्यक्ति की स्मरण शक्ति तीव्र हो जाती है, अर्थात किसी बात को याद रखने की क्षमता बढ़ती हुई चली जाती है। जिस तरह से रेडियो प्रसारण में एक छोटी सी आवाज़ को विश्वव्यापी बना देने और उसे एक लाख छियासी हज़ार मील प्रति सेकंड की चाल से चलने योग्य बना देने में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का चमत्कार है। इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स पर साउंड का सुपर कंपोज रिकॉर्ड कर दिया जाता है और ये पलक मारते ही सारे संसार की परिक्रमा कर लेने में जितनी शक्तिशाली बन जाती है। और इन्हीं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक तरंगों की शक्ति से ही अंतरिक्ष में भेजे गए रॉकेटों की उड़ान को धरती पर से नियंत्रित करने और उन्हें दिशा और संकेत देने का कार्य कंट्रोल रूम से किया जाता है। इसी प्रकार गायत्री मंत्र में भी जपकर्ता के शरीर व मन में विभिन्न प्रकार की हलचलें उत्पन्न होती है, जो इन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक तरंगों से भी कई गुना सूक्ष्म होती है, जिन्हें देख पाना भी अभी तक विज्ञान के लिए संभव नहीं हुआ है। ये तरंगे अनंत आकाश में उड़कर विशिष्ट व्यक्तियों को, विशेष परिस्थितियों को तथा समूचे वातावरण को प्रभावित करती हैं। गायत्री मंत्र के जप के साथ आत्मनिष्ठा, विश्वास, श्रद्धा, संकल्प शक्ति का समन्वय होने से ऐसी ही क्रिया उत्पन्न होती है।
गायत्री मंत्र में जिन 24 अक्षरों का क्रमिक चयन किया गया है, वो असाधारण है। इसमें शब्द शक्ति के आध्यात्मिक प्रभाव को उस तरह से छानकर काम में लाया गया है, जिस तरह से नींबू का रस निचोड़कर उसका छिलका एक और रख दिया जाता है, अथवा जिस तरह से दूध को गर्म करके उसमें से घी निकालकर छाछ को महत्वहीन ठहरा दिया जाता है। इसी प्रकार गायत्री मंत्र भी सभी मंत्रों का निचोड़ है। गायत्री मंत्र कोई यूँ ही शब्दों का गठजोड़ नहीं है, बल्कि इसका प्रत्येक अक्षर वैज्ञानिक ढंग से ध्वनि विज्ञान के आधार पर अरेंज किया गया है। इसीलिए हिंदू धर्म में गायत्री मंत्र को सर्वोपरि मंत्र मानकर उसे गुरु मंत्र के रूप में स्वीकार किया गया है। इसीलिए भगवान श्री कृष्ण ने गीता में अर्जुन को कहा था कि छंदों में मैं गायत्री हूँ। स्वामी विवेकानंद ने कहा था कि भारतवर्ष को फिर से जगाने वाला यदि कोई मंत्र है तो वो है गायत्री मंत्र। अपने आर्य समाज के संस्थापक महर्षि दयानंद सरस्वती ने कहा था कि गायत्री मंत्र चारों वेदों का सार तत्व है। पांडिचेरी के योगीराज श्री अरविंद घोष ने कहा था कि गायत्री मंत्र से आध्यात्मिक और भौतिक दोनों ही प्रकार के लाभ मिलते हैं। आधुनिक युग में पूरे विश्व में फिर से गायत्री मंत्र को फैलाने वाले युग ऋषि आचार्य पंडित श्री राम शर्मा ने लिखा है कि गायत्री मंत्र कोई अंधविश्वास नहीं है, बल्कि एक ठोस वैज्ञानिक प्रक्रिया है, जिसके द्वारा लाभ मिलना सुनिश्चित है। बड़ा आश्चर्य होता है कि सैकड़ों हजारों साल पहले भारत के पूर्वजों को गायत्री मंत्र का इतना बड़ा ज्ञान और विज्ञान कैसे पता लग गया था और कैसे इस मंत्र का आविष्कार किया गया होगा, वो भी साधनों और के अभाव में और मशीनों के ये बिना किसी टेक्नोलॉजी के, हाई टेक्नोलॉजी के संभव ही नहीं लगता है। ये सब रहस्य ही बना हुआ है, जबकि आज के बेचारे वैज्ञानिक साइंटिस्टों को अब पता चल रहा है कि साउंड में भी पावर होता है और उसकी फ्रीक्वेंसी कैसे शरीर और आसपास के एनवायरनमेंट को प्रभावित करती है। अब देखते हैं गायत्री मंत्र से होने वाले लाभ। गायत्री मंत्र से मानसिक अशांति, टेंशन, डिप्रेशन, स्ट्रेस दूर होता है। गायत्री मंत्र से बुद्धि की निर्णय क्षमता बढ़ती है और स्मरण शक्ति तेज होती है। गायत्री मंत्र से प्राण शक्ति अर्थात वाइटलिटी बढ़ती है। गायत्री मंत्र से सकारात्मक सोच, पॉजिटिविटी क्रिएट होती है और नेगेटिविटी खत्म होती है। गायत्री मंत्र से आत्मबल, सेल्फ कॉन्फिडेंस डेवलप होता है। गायत्री मंत्र से घर परिवार के सभी सदस्यों में सद्बुद्धि का विकास होता है। गायत्री मंत्र से समृद्धि बढ़ती है और अपने चारों ओर का वातावरण सात्विक बनता है। गायत्री मंत्र से स्वभाव की कटुता नष्ट होती है और सात्विकता बढ़ती है।
गायत्री मंत्र से शरीर में ओजस, मन में तेजस और आत्मा में वर्चस्व की प्राप्ति होती है। कुछ सुझाव है, यदि आप पेरेंट्स हैं तो अपने बच्चों की प्रतिभा निखारने के लिए उसे बचपन से ही कम से कम 10 मिनट गायत्री मंत्र का जप कराना सिखाएँ। और यदि आप स्कूल टीचर हैं तो अपने स्कूल की प्रार्थना में गायत्री मंत्र जरूर शामिल करें। जब सभी बच्चे एक साथ गायत्री मंत्र बोलेंगे तो गायत्री मंत्र के कंपन से आसपास के वातावरण की नेगेटिविटी खत्म होगी और वातावरण में ऊर्जा का संचार होगा। यदि आप किसी भी विभाग में हैं, कोई ऑफिसर है या फिर कोई कर्मचारी है, तो अपना काम गायत्री मंत्र से शुरू करें और आप खुद इसके रिजल्ट्स देखेंगे। अमेरिका जैसे देशों में भी आज उनकी पार्लियामेंट जब शुरू होती है तो सबसे पहले गायत्री मंत्र वो लोग बजाने लगे हैं। इसलिए आप सभी से निवेदन है कि आप चाहे किसी भी धर्म या संप्रदाय से हों, आप अपने अल्लाह, अपने जीसस या फिर अपने भगवान के सामने इस यूनिवर्सल प्रेयर गायत्री महामंत्र का उच्चारण करें, जिससे पूरे विश्व में सभी के अंदर इंसानियत पैदा हो, सभी के अंदर अच्छी सोच आए और भगवान सभी को सद्बुद्धि प्रदान करे, और जिससे चारों ओर युद्ध, शोषण, उत्पीड़न की इन समस्याओं से सभी को निजात मिले।
तो इस तरह से आपने देखा अभी गायत्री का जो वैज्ञानिक पक्ष है विशेष रूप से उसके संबंध में बहुत ही शानदार ये वीडियो था। और मैं समझती हूँ वैज्ञानिक पक्ष को समझने के लिए जो कुछ भी चाहिए वो सारी चीजें इसमें थी। हम लोग अब समझते हैं, देखिए वास्तव में गायत्री क्या है, अब गायत्री किसे कहते हैं। जैसे शुरुआत में ही बात हुई सद्बुद्धि, हम किसी चीज को समझने के लिए जो बुद्धि का प्रयोग करते हैं उसमें बुद्धि बुद्धि ही होती है, ऐसी बात नहीं है। बुद्धि के भी दो रूप होते हैं, एक सद्बुद्धि होती है, एक दुर्बुद्धि होती है। तो जो सद्बुद्धि होती है, जो सही दिशा में सोचती है, कल्याणकारी होती है, उसी सद्बुद्धि को, उसी विवेकशीलता को, उसी को प्रज्ञा भी कहते हैं और आध्यात्मिक भाषा में उसी को गायत्री कहा जाता है। गायत्री अलग से कोई देवी देवता का नाम नहीं है। गायत्री मंत्र जो है, ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। यदि उसका हम भावार्थ समझें, अर्थ देखें, तो समझ में आएगी बात कि उसमें किसी देवी देवता का नाम नहीं, वो सार्वभौम मंत्र है, जैसे कि अभी आपने देखा सुना। उसका अर्थ है उस प्राण स्वरूप, दुखनाशक, सुख स्वरूप, श्रेष्ठ, तेजस्वी, पापनाशक, देव स्वरूप परमात्मा को हम अपने अंतरात्मा में धारण करें, वह परमात्मा हमारी बुद्धि को सन्मार्ग में प्रेरित करे।
ये जो प्राण स्वरूप से लेकर के देव स्वरूप परमात्मा लिखा, ये पूरे परमात्मा की महिमा गाई गई है कि वास्तव में उनकी क्वालिटी क्या है, उनकी विशिष्टता, विशेषज्ञता क्या है। और यही विशेषता हम में आनी चाहिए, क्योंकि हम परमात्मा को अपनी अंतरात्मा में धारण करेंगे। तो ये प्रार्थना की गई है। और जब ये होगा तो हमारी बुद्धि जो है वो परमात्मा के शरण में जाकर के सन्मार्ग में ही जाएगी। तो ये प्रार्थना की गई है। इसके शब्दार्थ को देखेंगे, एक एक शब्द को तो समझ में आएगी बात। ओम पूरे ब्रह्म को कहा जाता है, पूरा ब्रह्म ब्रह्म का नाम है ओम, जो कि दुखनाशक है। और जो भावार्थ में आपने देखा वही चीज यहाँ पर है। एक एक शब्द का अर्थ दिया गया है। ओम भू भुवः स्वः तत् सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्, इस प्रकार से। तो जब गायत्री मंत्र को भावार्थ सहित अगर जप करते हैं तब तो फिर गजब का परिवर्तन होता है, प्रभाव पड़ता है, क्योंकि इससे भावनाएं जुड़ जाती है, भावनाओं का विशेष महत्व होता है। कुल मिलाकर के हम ये देख सकते हैं कि गायत्री क्या है, वो बुद्धि, ऐसी बुद्धि परमात्मा की वो शक्ति, उनकी वो परछाई, उनकी, उनका वो प्रतिबिंब, वह बुद्धि जो अच्छे गुण और कल्याणकारी तत्वों से भरी होती है। और उस गायत्री की प्रेरणा से, उस बुद्धि की प्रेरणा से शरीर और मस्तिष्क हमारा कल्याणकारी मार्ग पर अग्रसर होता है। तो गायत्री कोई ऐसी देवी देवता नहीं जिसकी कल्पना की जाए या मंदिर में पट बंद हो जाए तो वो भी बंद हो जाए या कोई चित्र में बंद करके रहे, बल्कि परमात्मा की इच्छा शक्ति है। पिता के रूप में मानेंगे तो परमात्मा, माँ के रूप में मानेंगे तो माता, और ये सद्बुद्धि के रूप में प्रकट होती है, हर इंसान के मस्तिष्क में रहती है सद्बुद्धि के लिए, सद्बुद्धि के रूप में उनके हृदय में रहती है सद्भावना के रूप में। और ये प्राणों का वास्तव में शोधन करने वाली है, प्राणों का संवर्धन करने वाली है, प्राणों का उन्नयन करने वाली है, मतलब हमारे प्राण शक्ति को सशक्त बनाने वाली है, हमारे प्राणों को बढ़ाने वाली, विस्तार करने वाली है। प्राण क्या होता है, प्राण शक्ति क्या होती है? हर प्राणी प्राण के प्राण शक्ति के आधार पर ही जीवित रहता है। न केवल जीवित रहता है, अपने जीवन में जितने भी ऊंचे काम करता है अच्छे अच्छे, वो सारा प्राण शक्ति का ही कारण है। प्राण शक्ति के परिणाम स्वरूप ये दुनिया चल रही है। चल अचल जो कुछ भी चल अचल जो कुछ भी दिखाई देता है, पेड़ पौधे वनस्पतियों का, उनका हंसना मुस्कुराना खिलना, फलों का, फूलों का, पत्तों का, इंसानों का, जो कुछ भी जो दिखाई देता है वो भी, जो दिखाई नहीं देता है वो भी, उन सब के पीछे प्राण शक्ति ही कारण है। तो ये प्राण शक्ति को अर्थात जीवनी शक्ति को बढ़ाने वाली गायत्री होती है। ये जो मनुष्य के शरीर में रूप लावण्यता युक्त शरीर दिखाई देता है, हम जो निरोगी होते हैं, दीर्घजीवी होते हैं, पुष्ट और प्रफुल्लित हमारा शरीर होता है, ये प्राण शक्ति कारण होता है, जीवनी शक्ति के कारण होता है। प्राण का बाहुल्य जब होता है शरीर के भीतर में तो मस्तिष्क की उर्वरा शक्ति में भी वृद्धि होती है, मतलब मस्तिष्क बहुत अच्छे से सोच विचार सकता है, स्मरण शक्ति बढ़ती है, सूझबूझ, कुशाग्रता, बुद्धिमत्ता, एकाग्रता, निर्णय क्षमता, ये कुछ नहीं, हमारे भीतर की जीवनी शक्ति अर्थात प्राण शक्ति का ही करिश्मा है।
व्यक्ति में जो शौर्य साहस है, सन्मार्ग पर चलने का पुरुषार्थ करता है, ये प्राण शक्ति की बहुलता से ही होता है। और मनुष्य के भीतर में आत्मबल जो होता है, वो आत्मबल संपन्न व्यक्तित्व बनता है, वो प्राण शक्ति का प्रतिबिंब ही है। इसलिए कहा गया है, इस संसार में जो कुछ भी है सब गायत्री है। गायत्री इदम सर्वम, चाहे हम गायत्री को जाने चाहे न जाने। भगवान कृष्ण ने गायत्री हूँ ये कहा है, मैं स्वयं छंदों में गायत्री हूँ, अभी आपने सुना भी है। तो हमारा ये जो शरीर है, इस शरीर में कई शक्ति केंद्र हैं, कई उपत्तिकाएं हैं, विशेष रूप से नाभि से लेकर के मूलाधार चक्र से लेकर के सहस्रार चक्र तक। और शरीर में ये जो छोटी बड़ी अनेक दृश्य अदृश्य ग्रंथियां होती हैं, अनेक शक्ति भंडार हैं, उपत्तिकाएं हैं, तो जो योगी जन हैं वो जानते हैं कि ये जो शक्ति केंद्र हैं, शक्ति के कोष हैं, भंडार हैं, उसमें विशेष रूप से शक्तियां भरी पड़ी है। तो जब गायत्री महामंत्र का उच्चारण किया जाता है मुंह से, जिसमें होंठ, दांत, कंठ, तालु, मूर्धा, जिह्वा, मूल, ये आपस में टकराते हैं। तो टकराते हैं जब गायत्री मंत्र का जप करते हैं तो उसमें से क्या होता है, एक विशेष प्रकार का कंपन होता है, वाइब्रेशन पैदा होता है। और ये जो कंपन है, वाइब्रेशन है, वो हमारे शरीर के भीतर के नाड़ी तंतुओं के द्वारा जो संबंधित शक्ति केंद्र होते हैं वहां पहुंचते हैं, उसको झंकृत करते हैं, जागृत करते हैं। जैसे वीणा होती है, वीणा के एक तार को अगर छेड़ा जाए तो वीणा के तार को छेड़ने से सुंदर स्वर लहरी उसमें से पैदा हो जाती है। इसी प्रकार से हमारे शरीर के भीतर में जो भी शक्ति भंडार छिपे हुए हैं, जो भी दृश्य अदृश्य ग्रंथियां छिपी हुई हैं, वो झंकृत होती हैं और वहां से वो फिर शक्ति को बाहर स्पंदित करके बाहर निकालती है और हमें उससे बहुत कुछ फायदा होता है। अभी आपने सुना है, अमेरिकी वैज्ञानिक हार्वर्ड ने अपने शोध से बताया एक लाख दस हजार वाइब्रेशन पैदा होते हैं, जो कि किसी मंत्र में नहीं होते। तो गायत्री महामंत्र का मुख्य उद्देश्य क्या है? साधक में प्राण शक्ति को विकसित करना और उसको आत्मशक्ति से संपन्न बनाना, जिससे कि उसका सारा जीवन शानदार बनता है। कई प्रकार की साधनाएं की जाती है गायत्री महामंत्र के द्वारा। उसमें जप साधना होती है, अभी आपको बताया, उसके साथ साथ एक लेखन की भी साधना होती है। गायत्री महामंत्र को लगातार लगातार जैसे राम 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 लिखा जाता है, वैसे ही देख देख करके उसको लिख सकते हैं। किताब आती गायत्री महामंत्र की। तो जैसे हवन से मंत्र में प्राण आ जाते हैं, जब से मंत्र में और ज्यादा वो महत्वपूर्ण हो जाता है, तो जब लिखते हैं गायत्री महामंत्र को, तो गायत्री महामंत्र की शक्ति जो है आत्मा को प्रकाशित करती है। और बताया गया कि यदि श्रद्धापूर्वक शुद्ध मंत्र का लेखन किया जाए तो उसका प्रभाव दस गुना, जबकि तुलना में दस गुना अधिक होता है। और इसको बाल वृद्ध सभी कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। कुल मिलाकर के गायत्री को कामधेनु कहा जाता है, क्योंकि ये सभी प्रकार के कष्टों से हमें निजात दिलाने वाली होती है। इसे कल्पवृक्ष कहा जा सकता है, क्योंकि ये सारी कामनाओं को पूर्ति करने वाली है। हम लोगों ने सोचा होगा, देखा होगा कि कल्पवृक्ष है, कामधेनु है तो स्वर्ग में होता है, पृथ्वी पर होता ही नहीं है। लेकिन अगर पृथ्वी पर होता है तो वो गायत्री के रूप में, क्योंकि गायत्री मनुष्य के सभी इहलौकिक, पारलौकिक, मतलब भौतिक, सांसारिक और आध्यात्मिक सभी प्रकार की कामनाओं की पूर्ति करती है, सभी प्रकार की।
स्वास्थ्य ठीक करना हो, संतान की प्राप्ति हो, बुद्धि को ठीक करना हो, सही दिशा में ले जाना हो, धन की प्राप्ति करनी हो, ऐश्वर्य प्राप्त करना हो, चाहे लोगों से व्यवहार ठीक करना हो, घर गृहस्थी में कोई कलह क्लेश हो गई उसको ठीक करना हो, चाहे जिस प्रकार की भी भौतिक उपलब्धि चाहिए, से लेकर के ब्रह्म वर्चस की प्राप्ति तक, ब्रह्म ज्ञान तक, मधु विद्या, ब्रह्म विद्या, ये गायत्री को ही कहा जाता है। पारस पत्थर के बारे में भी ऐसी कहा जाता है। होता होगा वो पारस पत्थर कहीं स्वर्ग में, जिसको अगर लोहे से उसको स्पर्श करा दिया जाए तो वो सोना में तब्दील हो जाता कहते हैं। ईश्वर जाने वो होता भी है कि नहीं होता है, लेकिन वास्तव में गायत्री ऐसी पारस है जिसको अगर किसी इंसान से छू जाए, वो स्पर्श कर ले, मतलब उसका, उसको जीवन में अगर उतारे, यदि उसकी महिमा गरिमा के अनुसार जीवन बिताए तो निश्चित रूप से वो देवतुल्य बन जाता है। और यही गायत्री का पारस होना है इस संसार में। गायत्री को अमृत भी कहा जाता है। क्यों अमृत? अमृत का मतलब होता है कि जिसका पैपान अगर अमृत पी लें तो वो व्यक्ति अमर हो जाए। इसका मतलब ये हुआ कि गायत्री रूपी अमृत का अगर पैपान किया जाए, गायत्री माता के शरण में जाएँ, तो मनुष्य अपने शानदार व्यक्तित्व और कर्तृत्व के द्वारा, अपने सुंदर चरित्र चिंतन व्यवहार के द्वारा संसार में अमर हो जाता है। लोग उसे कभी भूल नहीं पाते। जितने महामानव ऋषि हुए गायत्री जप किया, जितने देवी देवता हुए उन लोगों ने गायत्री जप किया और शक्ति प्राप्त की। यहाँ तक कि सृष्टि का सृजन भी किया भगवान ने, ब्रह्मा ने, सृष्टि बीज जग जननी भवानी, काल रात्रि वरदा कल्याणी कहा जाता है। तो इस सृष्टि का निर्माण करने के लिए जो बीज रूप में जो भगवान ने भी, ईश्वर ने सृष्टि का निर्माण करने के लिए जो शक्ति रूपी बीज को आ, जिसके लिए व्यवहार में लाया, जिसको उपयोग किया होगा, वो उपयोग जो है वो गायत्री है, ऐसा शास्त्रों में वर्णन मिलता है निश्चित रूप से। इस अर्थ में गायत्री जो है वो अमृत है। सारे ऋषि मुनियों ने, सारे महापुरुषों ने इसके गुण गाए। क्या होती गायत्री इसके संबंध में? हम एक मुख से, एक चमड़े की जीभ से भला इसका क्या गान कर सकते हैं? महात्मा गांधी कहते हैं कि आपत्ति काल में संकटों को दूर करने का प्रभाव गायत्री महामंत्र में होता है। यदि गायत्री मंत्र का निरंतर जप किया जाए तो रोगियों को ये अच्छा कर सकता, आत्मा की उन्नति होती। छोटी बात है ये। और बहुत बड़ी बात महात्मा ये इन्होंने अपने हमारे स्वामी विवेकानंद जी ने कहा है कि जिस पर परमात्मा प्रसन्न हो जाते हैं उसे क्या देते हैं? उसे सद्बुद्धि का ही वरदान प्रदान करते हैं, उसे और कोई चीज नहीं देते। और जब सद्बुद्धि आ जाती है तो सद्बुद्धि के बहाने सब आ जाता है। तो सद्बुद्धि प्रदान करते हैं भगवान, और गायत्री जो है सद्बुद्धि का मंत्र है, और इसीलिए उसको मंत्रों का मुकुटमणि कहा जाता है। सबसे सर्वोत्तम मंत्र गायत्री महामंत्र को कहा जाता है। अत्रि ऋषि का कहना है कि जिस प्रकार से गंगा के समान कोई तीर्थ नहीं है, केशव के समान कोई देवता नहीं है, और उसी प्रकार से गायत्री से श्रेष्ठ कोई जप न कभी हुआ है न कभी होगा।
न कभी हुआ है, न कभी होगा। आप लोगों ने गायत्री माता का चित्र देखा होगा। ये चित्र क्या है? वास्तव में ये फिलॉसफी है, ये दर्शन है। आप गायत्री को माता के रूप में न भी माने कोई बात नहीं, लेकिन उनकी जो फिलॉसफी है उस फिलॉसफी को हृदयंगम कर लें तो बात बन जाती है। जैसे उदाहरण के लिए कन्या रूप में सुंदर जो माता की मूर्त है वो ये कहती है कि नारी मात्र को मेरे रूप में जानकर उसके प्रति आदर का भाव रख, पुरुषों से कहा जा रहा है। माता हंस की सवारी करती हैं, हंस पर बैठी हैं, कमल के फूल पर बैठी हैं। इसका मतलब क्या है? हंस की सवारी का मतलब होता है कि उचित अनुचित में भेद करने की विवेक बुद्धि जागृत करना। हंस को कहते हैं कि अगर दूध और पानी को मिक्स करके दे दिया जाए तो वो दूध को तो चुग लेता है हंस और पानी को छोड़ देता है, मतलब सार चीजों को ग्रहण कर लिया और निस्सार चीजों को त्याग दिया। ये बुद्धि मनुष्य में होनी चाहिए और इसके लिए गायत्री मंत्र का जप बहुत प्रभावकारी होता है। हाथ में कमंडल रखा हुआ माता जी, इसका मतलब होता है कि अपनी अंदर पात्रता का विकास करना। जो व्यक्ति जितना सुपात्र होता है उसे उतना ही अनुदान वरदान ईश्वर की ओर से, महापुरुषों की ओर से, संतों की ओर से और सारी सृष्टि और ब्रह्मांड की ओर से उसके ऊपर बरसता है और वो उसको स्वयं हृदयंगम कर पाता है। वेद हाथ में माता जी ने रखा है, इसका मतलब होता है ज्ञान, स्वाध्याय करना। मतलब अपने जीवन के रहस्य कर्तव्यों को मनुष्य जान तो कैसे जाने? तो जब तक ज्ञान का सहारा नहीं लेगा तब तक उसे नहीं जान सकता। और ज्ञान माने ज्ञान को प्राप्त करने के लिए स्वाध्याय करना पड़ेगा। सद्बुद्धि को प्राप्त करने के लिए, ज्ञान को प्राप्त करने के लिए नित्य प्रति अपने जीवन में स्वाध्याय करना चाहिए। कहा गया है कि जिन्हें गायत्री से प्रेम है उसे स्वाध्याय से भी प्रेम होता है, क्योंकि गायत्री ज्ञान की देवी है। ज्ञान की उपासना, गायत्री उपासना माने ज्ञान की उपासना। उनको ज्ञान से प्रेम होता है, स्वाध्याय से प्रेम होता है, अच्छी किताबों से प्रेम होता है, क्योंकि हम ज्ञान विज्ञान को अर्जित कर पाने की क्षमता रखते हैं जब हम स्वाध्याय करते हैं। कमल का आसन है माता जी का, इसका तात्पर्य है कि इस संसार रूपी जो दलदल है उसमें हम जैसे कमल खिलता है दलदल में, कीचड़ में, इसी प्रकार से अपने में हम सतोगुणी प्रवृत्ति रखें। अपने सतोगुणी प्रवृत्ति और व्यक्तित्व के विकास करने के बाद हम वैसी संसार के दलदल से बच सकते हैं जैसे कमल रहता है। रत्न जड़ित मुकुट माता जी का है, ये भी विशेष संदेश देता है। देखिए, इस संपूर्ण ब्रह्मांड में तमाम प्रकार की पॉजिटिव नेगेटिव एनर्जी है, पॉजिटिव नेगेटिव विचार शक्तियां भरी पड़ी हुई है। लेकिन हम मनुष्य, उनका ये श्रेष्ठ उद्देश्य है, ये उनका धर्म कर्तव्य है कि इस संसार में, इस अंतरिक्ष आकाश में जो शुभ श्रेष्ठ विचार है उन्हीं को हम आकर्षित करें, उन्हीं को धारण करें, क्योंकि इसी के आधार पर हमारा जीवन जो है सुखमय बन पाएगा। और जो सूर्य का तेजमंडल है, आभा मंडल दिखाई दे रहा है माता जी के शीश के पीछे, उसका मतलब है कि सूर्य अर्थात सविता के तेज को, प्राण को, प्रकाश को धारण कर रहे मनुष्य और प्रखर बन, तेजस्वी बन, प्राणवान बन और जीवन में उत्कृष्टता को हासिल कर जीवन को सफल बना। ये फिलॉसफी, ये दर्शन गायत्री का है।
चाहे कोई गायत्री को माता के रूप में न माने, गायत्री परिवार से कोई नाता रहे न रहे, गायत्री से नाता न रहे, लेकिन ये फिलोसॉफी को ध्यान में रख करके गायत्री मंत्र का जप करे, तब भी वो सारी चीजों को प्राप्त करने का अधिकारी बन जाता है। ये फिलोसॉफी जानना चाहिए। गायत्री महामंत्र के कितने सारे चमत्कारी लाभ हैं, अभी आपको काफी कुछ पता चला, लेकिन कुछ आपको प्रकाश डालना चाहेंगे। और देखिए, नियमित रूप से अगर गायत्री मंत्र का जप किया जाए तो रोग प्रतिरोधक क्षमता हमारी बढ़ती है, इम्यूनिटी सिस्टम, हार्मोन्स ग्रंथियां नियंत्रित रहती है। जब हार्मोन संतुलित होता है तो व्यक्ति अपने आप हर दृष्टिकोण से स्वस्थ होता है। टेंशन है, डिप्रेशन है, ये सब दूर हो जाते हैं। हमारी त्वचा में, शरीर की त्वचा में रक्त का संचार तेज गति से होता है और जितने भी विषाक्त पदार्थ होते हैं, जितने भी विष तत्व होते हैं, वो सब बाहर निकलते हैं। त्वचा दमकने लगती है, व्यक्ति तेज ओर से एकदम परिपूर्ण हो जाता है। इसके अलावा ढेर सारे लाभ हैं। बुद्धि का कुशाग्र होना, एकाग्रता का विकास होना, सद्गुण में आश्चर्यजनक वृद्धि हो जाना, जितने दोष दुर्गुण हैं वो सब छटने लग जाते हैं। और हमारे भीतर जितने शुभ संस्कार हैं, होना चाहिए जो, वो आने शुरू हो जाते हैं, उनका निवारण हो जाता है। कुसंस्कार अपने आप धुलने लग जाते हैं। मनुष्यों में, हम मनुष्यों में जो जीभ का चटोरापन होता है, अपने चटोरापन के कारण कितने कितने बीमारियों को आमंत्रित करते हैं, तो वो चटोरापन दूर हो जाता है। दुर्व्यसन है व्यक्ति के भीतर में, कोई वो ड्रग एडिक्ट है तो वो दूर हो जाता है, उसके लिए संकल्प शक्ति जाग जाती है। कामेंद्रिय उत्तेजना ये दूर होता है, संयमित जीवन जीने लगता है वो व्यक्ति, ब्रह्मचर्य पालन करने की उसमें के भीतर में क्षमता आ जाती है पीछे। तो ये जो है न केवल शरीर, न केवल मन, बल्कि आगे छोटी-छोटी बातों से लेकर के बड़ी-बड़ी बातें हैं। दिनचर्या में स्वच्छता, सुव्यवस्था, श्रम के प्रति रुचि जागने लगती है। जो व्यक्ति आलसी प्रमादी होते हैं, परिश्रम नहीं करना चाहते, उन्हें आश्चर्यजनक परिवर्तन आने लगता है। किसी की बुरी संगति है, कोई नशा करने में एकदम से डूबा हुआ है, आलस्य प्रमाद के वशीभूत होकर के बिल्कुल ऐसी पड़ा हुआ है जहां तहां, यदि वो गायत्री जप करने लग जाए तो ये सारे चीज उसके छूटने लग जाते हैं। कहने का तात्पर्य कि तमाम प्रकार की विपत्तियों का निवारण होता है, तमाम प्रकार की उपलब्धियां हासिल की जा सकती है और इसीलिए गायत्री को ब्रह्मास्त्र भी कहा गया है। जो चीजें किसी दूसरे के द्वारा नहीं प्राप्त की जा सकती वो गायत्री के द्वारा प्राप्त की जा सकती है। गायत्री देवता बनाने वाली देव माता, गायत्री ज्ञान की देवी है तो वो वेद माता है। और गायत्री को विश्व माता भी कहा गया है क्योंकि संपूर्ण विश्व के साथ एक सद्भावनापूर्ण संबंध जुड़ जाता है। बहनों, सांसारिक उपलब्धियों के साथ साथ आत्मिक उपलब्धि भी, आत्मिक उन्नति भी जो आकांक्षा की जाती है मनुष्यों के द्वारा, वो सब गायत्री महामंत्र के जप साधना के द्वारा या लेखन साधना के द्वारा बहुत आसानी से प्राप्त किए जा सकते हैं। यदि आवश्यकता है तो इस बात की है कि वो पूरी श्रद्धा विश्वास के साथ में और छोटे मोटे जो नियम है उसको पालन करके वो इसके ऊपर लगातार लगातार चले।
अभी आपने सुना कि विद्यार्थियों के लिए रामबाण औषधि है। मैं एक दृष्टांत आपके सामने देना चाहूँगी। महात्मा आनंद स्वामी जो लिखा है सामने आप देख रहे हैं, ये बाल्यकाल में छोटे बच्चे थे, ये छह सात साल आठ साल की आयु के रहे होंगे, छह सात साल के रहे होंगे मुश्किल से। और इनकी आयु इतनी कम आयु में भी आ, वैसे बच्चे तो ब्रिलियंट होते हैं, लेकिन ये बच्चा जो था वो जिनका खुशहाल चंद नाम था, वो बहुत ही ज्यादा मंद बुद्धि का था। स्कूल जाता था, वहां पर कोई मित्र नहीं था, टीचर से खूब मार पिटाई पड़ती थी, हर चीज भूल जाते थे। माँ अगर सौदा खरीदने के लिए भेजती थी, दो शब्द, दो शब्द बताती थी, दो वस्तु का नाम बताती थी, तो भी वो भूल जाते थे। लेकिन उनके दिन फिरे, वो ऐसा हुआ कि जब वो बहुत परेशान थे, स्कूल से तो निकाल दिए गए थे, स्कूल से निकाल दिए गए, भैंस चराने का काम दिया गया। पंजाब के जमालपुर गांव की बात है ये। वहां भी वो असफल रहे, खूब पिटाई पड़ती थी, आए दिन कंप्लेंट आता था कि तुम्हारा बच्चा बिल्कुल नकारा है करके। आत्महत्या करने के लिए जाने लगा, वो कूद गया था नाले में कि अब मर जाऊं, बच्चा था, फिर भी वो बच गया, किसी ने बचा दिया। अंत में जा करके क्या हुआ, उनके गांव में एक संत आए, नित्यानंद जी संत का नाम, और उन्होंने उस बच्चे पर कृपा करके उनको दुखी देख करके बच्चे को, आ, उसकी रोनी शक्ल देख करके उसको गायत्री मंत्र पेंसिल से लिख करके दिया कि बेटा इसको ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके जप करना, तुम्हारी सारी तकलीफें दूर हो जाएगी। और जो लोग तुम्हारा उपहास करते हैं, जो तुम्हारी तिरस्कार करते हैं, उपेक्षा करते हैं, वो तुम्हारे पीछे घूमेंगे। उन्होंने उनको आश्वासन दिया और यही हुआ। वो बालक इतना ज्यादा प्रोग्रेस किया, इतना ज्यादा कि अंत में जाकर के वो महात्मा आनंद स्वामी, जो कि आर्य समाज के बहुत बड़े संत हुए हैं, उनके रूप में वो विकसित हुए। उनके जीवन की अनेक कहानियां, ये कहानी उन्होंने अपने बारे में स्वयं अपनी जीवनी में लिखी है कि उनमें क्या परिवर्तन आया। गायत्री उपासना कभी निष्फल नहीं जाती। जैसे अपने अकाउंट में हम कोई पैसा डालते हैं तो वो पैसा कोई नहीं निकाल सकता, वो हमारे ही काम आता है, हमारे हिस्से का है वो। इसी प्रकार से गायत्री उपासना जो भी हम करते हैं, कम करते हैं, ज्यादा करते हैं, जब भी करते हैं, तो वो गायत्री उपासना कभी भी निष्फल नहीं जाती। माधवाचार्य का दृष्टांत आता है, इन्होंने लगातार 12 साल तक इन्होंने गायत्री उपासना की, लेकिन उनको लगा कि मुझे कोई फायदा नहीं हुआ और जो बोला गया था वो तो मैंने किया। और ये बनारस के मणिकर्णिका घाट में बैठ करके उदास बैठे थे कि अब क्या करूं। तो एक कापालिक जो थे वहां से गुजरे, भैरव कापालिक गुजरे वहां से, जो भैरवी साधना करते थे। उन्होंने कहा कि अगर तुमको सिद्धि चाहिए, तुम्हारा मन है, तो मैं तुमको जो साधना बताती हूँ वो करो, बताता हूँ वो करो, एक साल में तुमको सिद्धि मिल जाएगी। तो वो साहसी तो थे, उन्होंने उनसे सब कुछ पूछ करके साधना की। आधी रात को जाते थे, शमशान घाट में बैठ करके साधना करते थे। तरह तरह की आवाजें आती थी, डराने की, धमकाने की, तो वो आंख खोल करके देखते थे, फिर कोई नहीं होता था, फिर वो साधना में लग जाते थे। ऐसे करते करते उनकी आदत बन गई थी। साल भर का समय बीता। एक दिन क्या हुआ, आंख बंद करे स्थिति में ही आवाज आई कि माधव आप आंखें खोलिए और आपकी तपस्या से हम प्रसन्न हैं, साधना से, और आप जो मांगना है मांग लीजिए, हम प्रसन्न हैं।
उनने सोचा प्रतिदिन होता है वैसे ही हो रहा होगा, उन्होंने आँखें नहीं खोली। लेकिन फिर से दूसरी बार, तीसरी बार आवाज़ आई तो उन्होंने आँख खोला, कोई नहीं था। उन्होंने कहा कि आप कौन हैं, आप सामने आइए, आपका दर्शन करें तो आपसे कुछ मांगे। लेकिन फिर आवाज़ आई, आपके मुखमंडल पर इतना तेज है गायत्री का तेज कि हम आपका सामना नहीं कर सकते। आपको जो मांगना है आप वैसे ही मांग लीजिए, हम पूरा कर देंगे। फिर इनके कान खड़े हो गए। उनने सोचा मैं गायत्री साधना करते करते बारह वर्ष का समय बिता चुका था और सिद्धि नहीं मिलने के कारण ही तो मैंने वो साधना छोड़ी, फिर मेरे मुख पर इतना तेज है, ये कैसी बात हुई। फिर उन्होंने कहा कि ये बताइए बारह वर्ष का मेरा जो साधना का फल था उसका क्या हुआ, अगर इतना तेज है तो। तो उन्होंने फिर उनको पिछले उनके जन्मों का बताया कि आपके पिछले जो जन्म थे उसमें आपके बहुत बड़े-बड़े अपराध थे, उन जघन्य अपराधों को धोने में ये जो गायत्री साधना का जो फल था उसमें नियोजित किया गया है, इसलिए आपको सिद्धि नहीं मिली। और जब सिद्धि मिलने का समय था तो आपने अपनी साधना छोड़ दी। जब इतनी बातें उन्होंने सुनी तो उनका धन्यवाद किया, उनसे कहा कि अब आपसे कुछ नहीं चाहिए, आपने बहुत बड़ी कृपा हमारे ऊपर की। और वो फूट फूट करके रोए कि मैंने माँ के ऊपर, माता के ऊपर अविश्वास किया, मैंने उनका आंचल छोड़ दिया। और क्षमा प्रार्थना करते फिर से गायत्री माता के शरण में गए। फिर से साधना उन्होंने विधिवत आरंभ की और वास्तव में साल भर के पश्चात गायत्री माता ने उनको कहते हैं कि दर्शन दिया, उन्हें वरदान मांगने के लिए कहा। उन्होंने कहा कि माँ मैं आपकी कृपा का अधिकारी हूँ, अगर तो मैं आपसे कुछ भी नहीं मांगना चाहता, मैं आपकी शरणागति चाहता हूँ, आपका प्यार चाहता हूँ। फिर भी माँ ने चूँकि दर्शन दिया था, कुछ ना कुछ तो देना था, उन्होंने उनको वरदान दिया। वरदान क्या दिया? एक माधवा माधवा माधव निदान ग्रंथ का नाम है जो कि आयुर्वेद से संबंधित है। उसको उन्होंने लिखा और उससे जन कल्याण के दृष्टिकोण से बहुत फायदा हुआ, ये उनको वरदान दिया गया। कहने का मतलब ये है कि गायत्री उपासना करने वाला कभी भी दुखी नहीं रहेगा, सुखी ही रहेगा और उसके सारे कार्य होंगे, कभी भी निष्फल नहीं जाएगा। हम सब भी गायत्री उपासना कर सकते हैं, निश्चित रूप से हमारा जीवन सुखी बन सकता है। गायत्री के महामंत्र से जीवन के सब पाप हरो, सुंदर सुखी बनेगा जीवन, गायत्री का जाप करो। बहनों, तो ये गायत्री जो है वो वास्तव में हमें जीवन जीने का तरीका सिखाती है, जीवन शैली बताती है, विचार कैसे होने चाहिए। व्यक्ति के विचार सही होंगे तो उसका सारा जीवन सही होगा। व्यक्ति के विचार सही नहीं इसलिए बीमार पड़ता है, व्यक्ति के विचार सही नहीं इसीलिए वो व्यभिचारी होता है, व्यक्ति का विचार सही नहीं है इसीलिए पढ़ लिख करके भी अविद्यावान, पढ़ लिख करके भी अभाव में, आसक्ति में, आसक्ति में और कुसंगति में पड़ता है। ये विचारों की, सही विचारों की कमी के कारण है। बुद्धि तो सबके पास होती है और बहुत होती है। जो बड़े तस्कर हैं, जो बड़े चोरी डकैती करने वाले, उनके पास में बुद्धि की कोई कमी नहीं है।
लेकिन सद्बुद्धि नहीं है उनके पास में, वो दुर्बुद्धि है। सद्बुद्धि जो कल्याणकारी होती है, जो पग पग पर हमारा कल्याण करती है, तो ये कल्याणकारी बुद्धि सद्बुद्धि ही गायत्री है। और उसे हम गायत्री महामंत्र का जप करके अपने घर परिवार में सब लोगों को करवा करके अपने घर परिवार के वातावरण को, सबके जीवन को, सबके जीवन को हम खुशहाल बना सकते हैं। जैसे कि हमारे ऋषियों ने, हमारे पुराने अवतारी चेतनाओं ने, देवी देवताओं ने गायत्री मंत्र जपा और हमें अपने वसीयत और विरासत में फ्री में, फोकट में, फ्री में इन सब चीजों को दिया है। हम दुर्भाग्यशाली ही होंगे कि इतनी बड़ी चीज हमारे पास रह करके भी हम उसका उपयोग ना कर पाए और हम दुख पाते रहें। हमारे पास छप्पन भोग रखा है सामने थाली में और हम अगर भिक्षा मांगने के लिए गांव में घूम रहे हैं, पड़ोसियों के घर में हम जूठन खा रहे हैं, तो हमसे ज्यादा दुर्भाग्यशाली कौन होगा। यही बात गायत्री मंत्र हमारे पास रहने के बाद भी अगर ये स्थिति हमारी है तो ये वही वाली बात है। इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है गायत्री मंत्र का। इसको बाल वृद्ध नर नारी सब जप सकते हैं, इसमें किसी प्रकार की कोई बंदिश नहीं रह सकती है और इसके बारे में बिल्कुल निश्चिंतता रखनी चाहिए। अब दूसरा पक्ष जो है गायत्री के अलावा वो है यज्ञ। यज्ञ क्या है? यज्ञ, यज्ञ जीवन पद्धति, परोपकार, त्याग, बलिदान, शुभ कर्म, दूसरों के लिए निस्वार्थ भाव से अपना उत्सर्ग कर देना, यही यज्ञ जीवन है। यज्ञ का मतलब यही होता है, स्वाहा स्वाहा केवल नहीं होता, स्वाहा भी करते हैं तो इसी भावना के साथ करते हैं। इसीलिए जो आयोजन विश्व कल्याण के लिए किया जाता है वो यज्ञ कहलाता है। यज्ञ का पदार्थ यज्ञ भी होता है, उसका एक रूप मात्र है वो स्वाहा वाला यज्ञ। वास्तव में मनुष्य के भीतर में देवत्व का उदय हो, इसके लिए उसको उदार बनाने के लिए संपूर्ण उदारता की, मानवता की और उसको देने की भावना, सब लोगों को देने की जो भावना है, अगर ये आ जाए हमारे मन में, अगर व्यक्ति के मन में ये भाव धारणा आ जाए कि मैं दूसरों को दूं, क्या दे सकती हूं मैं, क्या दे सकता हूं, दूसरों को प्रेम दे सकते हैं, वस्तु दे सकते हैं, धन दे सकते हैं, अपनी प्रतिभा, ज्ञान, जो कुछ भी है, अगर उनको देने का भाव आ जाए तो समझ लीजिए कि हमारा जीवन सफल हो गया। यही यज्ञ चिंतन शैली, जीवन शैली है और यही यज्ञ भावना है। सारे देवता देते हैं, वो यज्ञ करते हैं। संत टॉलस्टॉय के बारे में कहा जाता है, एक बार वो बहुत देते थे, बांटते थे, संत थे, देते देते समाप्त हो गया। लोगों ने कहा देखो भाई अब एक दरवाजा बंद कर दीजिए, आपको कहीं जाना है तो पीछे के रास्ते से जाइए। पीछे के रास्ते से निकलने लगे तो एक व्यक्ति आया, बोले मुझे कुछ चाहिए, मेरे पास कुछ भी नहीं है। तो उनने संत टॉलस्टॉय ने कहा कि कुछ समय पहले आए होते तो मैं आपको दे सकता था, मैं क्या दे सकता हूँ, मेरे पास सारी चीजें खत्म हो गई। आंखों में आंसू आ गए, उसको गले लगा लिया, जकड़ लिया उसको आलिंगन में। उनने कहा थोड़ी देर पहले आए होते तो मैं आपको सब कुछ दिया होता। तो उस व्यक्ति ने उनको कहा कि ऐसा ना कहिए कि आपके पास कुछ नहीं है, ये जो अभी आपने मुझे दिया, ये जो मुझे आलिंगन किया, मुझे प्यार दिया, ये जो प्रेमाश्रु आपकी आंखों से जो बह रहे हैं, ये जो है ये किसी के पास नहीं है। तो कहने का मतलब ये है कि हमेशा हमारे पास कुछ ना कुछ दूसरों को देने के लिए रहता है। हम प्रेम के दो बोल बोल सकते हैं कम से कम। तो यही यज्ञ भावना है। यज्ञ भावना से ओतप्रोत होना यही जीवन की सार्थकता है। यज्ञ हमें यही सिखाता है, यही समझाता है। यज्ञ की प्रेरणा क्या होती है थोड़ा देखें। यज्ञ करते हैं तो यज्ञ में आहुति देते हैं, पहले यज्ञाग्नि होती है वो ऊपर की तरफ चढ़ती है। यज्ञ हमें सिखाता है, यज्ञ संग्रह ना करके बांटना सिखाता है कि जो हमारे पास आया उसको हम बांटें, हम बिखेरें, अपने पास जमा ना करें, संग्रह करके ना रखें। हमारे पास जो शिक्षा है, समृद्धि है, प्रतिभा है, उन सब का अपने लिए कम से कम और दूसरों के लिए जन कल्याण के लिए अधिक से अधिक उपयोग करें। जो हमारे पास संपर्क में आया उसको हम आत्मसात करें, मतलब अपने में मिला लें, अपने समान बना लें, उनसे हेट ना करें, उनसे दूरी ना बरतें, घृणा ना करें, द्वेष ना करें। जैसे अग्नि में जो उष्णा हो, उष्णता होती है, जो प्रकाश होता है, जो ऊर्जा होती है, वो उसको अंत तक नहीं छोड़ता। इसी प्रकार से हम भी जीवन भर पुरुषार्थी बने रहें, पुरुषार्थ करें, मेहनत करें और कर्तव्यनिष्ठ बने रहें। अपना जो भी कर्तव्य है उस कर्तव्य का पालन करें। इस प्रकार से <clears throat> एक है गायत्री माता अर्थात जीवन विद्या, और दूसरा है यज्ञ पिता, वो है जीवन शैली। देव संस्कृति के निर्माता यज्ञ पिता गायत्री माता, इसको यही कहते हैं। तो गायत्री माता, गायत्री पिता माने जीवन विद्या और जीवन शैली। अगर आप इस स्थूल मूर्ति देवी देवता को नहीं मानते हैं तो कोई बात नहीं, मूर्ति के रूप में देवी देवता केवल प्रतीक रूप में होते हैं, वास्तव में वो जीवन विद्या जीवन शैली का ही दर्शन कराते हैं हमें। यज्ञ क्या है, आइए विस्तार से थोड़ा सा समझें और हम सब यज्ञ जीवन जिए। यज्ञ के द्वारा मनुष्य जो है वो संस्कारवान बन करके पशुवत जो रहता है, उनकी वृत्तियां पशुवत रहती हैं, शूद्र के समान निम्न कोटि में रहता है, वहां से ऊपर उठ जाता है और ब्राह्मणत्व की विशेषताएं, देवत्व की विशेषताएं उसके भीतर में आ जाती है। ये बहुत ऊंची उपलब्धि है। वास्तव में यज्ञ क्या है, अगर ये प्रश्न करें तो उसका जवाब ये है, जब यज्ञ करते हैं तो तीन चीजें उसमें एक साथ जुड़ती है। एक तो अग्नि जलती है वहां पर, दूसरा मंत्रोच्चारण किया जाता है लयबद्ध तरीके से, और तीसरा उसमें जड़ी बूटियों का शाकल्य डाला जाता है, औषधियां डाली जाती हैं। ये सारी चीजें होती, इन तीनों को मिला करके यज्ञ या हवन होता है। और तीनों को मिलाने के पश्चात इसका बहुत जबरदस्त प्रभाव होता है। वो प्रभाव क्या होता है, आगे भी आएगी बात। मुख्य बात इसका जो दर्शन है वो हम जाने। यज्ञ में तीन बातें होती मुख्य रूप से। यज्ञ जब हम करते हैं तो उसमें तीन उसकी बातें होती। एक देव पूजन होता है। देव पूजन का दर्शन क्या कहता है? दर्शन ये कहता है कि जो देव वृत्तियां रखते हैं, देवता होते हैं, उनका पूजन करना, मतलब देवताओं के गुणों को, सद्गुणों को धारण करना, श्रेष्ठतम श्रेष्ठतम जो प्रवृत्तियां होती हैं उनका पूजन किया जाना चाहिए। मतलब हम स्वयं में देवता बने, हमारे भीतर देवत्व का जागरण हो, स्वयं का परिष्कार हो, दूसरों को देने की उदारता की भावना हमारे मन में आए और हम मानव से महामानव बने, ये देव पूजन है।
दूसरा है संगतिकरण, एक समान, एक रूप बन जाना। अपने से कमज़ोर, निर्बल, अशिक्षितों को भी उनके साथ बराबर उठना, उनको ऊँचा उठाना, अपने बराबर बनाना, सबके साथ मिलजुल करके कार्य करना, ये संगतिकरण का दर्शन है। और तीसरा है दान, देना देना लेना, हवन, होम, हु, धातु से बना हुआ है। हु, दाना, दान यो अर्थात देना लेना। दान देना किसको? देश काल पात्र का विचार करके सदुद्देश्य के लिए, ऊँचे उद्देश्य के लिए जो धन दिया जाता है उसे कहते हैं दान। परमात्मा ने हमें बहुत कुछ दिया है, बुद्धि दी, विद्या, धन, वैभव, प्रतिभा, प्रभाव, श्रम, समय, हर व्यक्ति के पास कुछ ना कुछ है और बहुत कुछ है। तो ये जो दिया हुआ है उसको यज्ञ भाव से, मतलब परोपकार के भाव से, दूसरों के कल्याण के भाव से, परमात्मा को ही, मतलब समाज को, परमात्मा का बनाया हुआ समाज है, चाहे परमात्मा कहें चाहे समाज कहें, दोनों का मतलब एक ही होता है। उनके लिए उसको त्यागना, उसके लिए उनको देना और अपनी जो निजी आवश्यकता है उनको कम करना, कम करके बचेगा तभी तो दे पाएँगे। अपनी निजी आवश्यकताओं को कम करके अपनी कमाई संसार में सद्गुण बढ़ाने के लिए, सद्विचार के लिए, सुख शांति के लिए, सद्भाव बढ़ाने में उसको साझा करना, उसको दूसरों को देना, इस प्रकार से ये देखिए हर स्थिति में यज्ञ चल रहा है, इसे हमें समझने की आवश्यकता है। प्रकृति का नियम है यज्ञ, सारी प्रकृति में यज्ञ चल रहा है, हर दृष्टिकोण से समझें। हमारा शरीर है, हमारा शरीर कैसे यज्ञ कर रहा है, ऑटोमेटिक प्रक्रिया चल रही है। हमारे मुख में हम डालते हैं, कोई चीज खाते हैं, भोजन के रूप में जाता है, भोजन पेट में जाता है, पेट अपने पास नहीं रखता, उसको पचा करके तुरंत उसको रस रक्त के रूप में निर्माण करता है और पूरे अंगों में वितरित कर देता है। सारे अंग, पूरा शरीर उससे पुष्ट होता है, पोषण पाता है और पूरा शरीर हमारा सुडौल और तंदुरुस्त बनता है। तो यज्ञ हो रहा है, निश्चित हो रहा है। फिर देखिए आकाश में देखिए आप क्या हो रहा है, समुद्र में जल भरा हुआ है, सूर्य का ताप उसमें पड़ता है, सूर्य का ताप पड़ने से वो भाप, भाप बनता है, मतलब बादल के रूप में कन्वर्ट हो जाता है। बादल से बरसात होती है, बरसात से धरती में बरसता है, वर्षा का जल जब नीचे आता है तो वर्षा का जल दौड़ करके जाकर के नदियों में फिर से मिल जाता है, सबको तृप्त करते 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 समुद्र में वापस मिलता है, फिर से वही प्रक्रिया चलती है। तो इस संपूर्ण प्रक्रिया में सबको दिया जा रहा है एक दूसरे को, हम पा रहे हैं, यही है यज्ञ, यज्ञ प्रक्रिया ही चल रही है ये। उसी प्रकार से आगे और देखें सृष्टि का चक्र कैसे चल रहा है। देखिए ये ब्रह्म पूरा संपूर्ण संसार सृष्टि जो है ब्रह्म, अब इसमें कर्म किया जा रहा है, यज्ञ कर्म किया जा रहा है। उस यज्ञ यज्ञ करते हैं तो उससे आकाश में जो धूम्र जाता है ऊपर, तो उससे बादल बनते हैं और बादल में प्राण पर्जन्य जाता है, उससे वर्षा होती है, प्राण की वर्षा होती है तो जीव मात्र को वो मिलता है फसल के रूप में, फसल पुष्ट होता है, उसमें प्राण शक्ति होती है, उसको खा करके जीव जो है पुष्ट होता है। इस प्रकार से संसार का चक्र ये चल रहा है। यहाँ तक कि हम जब जन्म लेते हैं, माँ नौ महीने दस महीने शिशु को अपने उदर में रखती है, उसकी सेवा पेट के भीतर करती है, और जब बच्चा बाहर निकल जाता है तब तो कितनी सेवा करती है। तो हमारा जो जन्म हुआ है और ये जो पूरा जीवन चल रहा है, हम सांस लेते हैं, ऑक्सीजन ले रहे हैं, वो क्या है? दूसरा कोई दे रहा है हमें, तो माँ के द्वारा पोषण मिल रहा है, वो भी यज्ञ का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है।
ये सारी यज्ञ प्रक्रिया चल रही है संसार में, और हम अगर यज्ञ नहीं करते हैं या यज्ञ जीवन नहीं जीते हैं तो एक कृतघ्नता हो जाएगी। यज्ञ के प्रकार पर अगर विचार किया जाए तो एक होता है पदार्थ यज्ञ, जिसमें कुंडी यज्ञ, बलिवेश यज्ञ उसके अंतर्गत आता है। कुंडी यज्ञ में कई प्रकार के यज्ञ होते हैं। और दूसरा होता है ज्ञान यज्ञ। ज्ञान यज्ञ में क्या होता है? ज्ञान यज्ञ स्वाध्याय को भी ज्ञान यज्ञ कह सकते हैं आप। ज्ञान दान देना, स्वयं स्वाध्याय करना, दूसरों को कराना, पुस्तक मेला लगाना, पुस्तक बांटना, पुस्तक पढ़ना, भूदान करना, पर्यावरण का शोधन करना, स्वच्छता सफ़ाई करना, नेत्रदान करना, रक्तदान करना। कहने का मतलब दूसरों के कल्याण को ध्यान में रख करके सारी सृष्टि को सुंदर सुव्यवस्थित बनाने के दृष्टिकोण से दूसरों के लिए जो कुछ भी अच्छा कार्य किया जाए वो सब यज्ञ है। सारा यज्ञ कार्य है। ऋषि याज्ञवल्क्य ने यज्ञ की वैज्ञानिक परंपरा की खोज की। यज्ञ के ज्ञान विज्ञान की खोज करने वाले जो ऋषि हैं वो याज्ञवल्क्य हैं, उन्हीं के नाम पर उसका नाम, उनका नाम पड़ा है। और इसका दर्शन क्या है? ये है, हम धरती से छेड़छाड़ करते हैं, हम प्रकृति से बहुत कुछ लेते हैं, ऑक्सीजन के रूप में लेते हैं, पेड़ पौधों से लेते हैं, फल फूल लेते हैं, वनस्पति वृक्ष वनस्पतियों से लेते हैं, धरती का दोहन करते हैं, प्रकृति का दोहन करते हैं। हम ले तो लिए, लेकिन उनको देते हैं क्या कुछ? अगर हम नहीं देते तो कृतघ्न हैं हम, हम पापी हैं, हमें चोर कहा जाएगा, क्योंकि हमने लिया और उसका हमने उसकी कीमत हमने नहीं चुकाई। इसी चीज के लिए कहा गया है कि ये जो हम दोहन का व्यवहार करते हैं उसकी क्षतिपूर्ति करने के लिए यज्ञ किया जाता है और हम उन्हें यज्ञ करके वापस देते हैं। क्या देते हैं? यज्ञ देवताओं का अन्न है, देवता पुष्ट होते हैं, प्रकृति पुष्ट होती है, पेड़ पौधे वृक्ष वनस्पतियाँ पुष्ट होती है, यज्ञ के द्वारा उन सबको भोजन कराया जाता है, आहुति जब दी जाती है तो यज्ञ एक प्रकार का प्रयोग है, उसमें देवताओं को आवाहन किया जाता है, उनके उनको आहुतियाँ दी जाती है प्रार्थना पूर्वक। देवता भावनाशील होते हैं, वो हमें शक्ति प्रदान करते हैं, भावनाशीलता प्रदान करते हैं, शांति प्रदान करते हैं। एक तरह से ये कहा जाए कि यज्ञ जो है वो व्यक्तित्व निर्माण का वर्कशॉप है, ये कार्यशाला है। कैसे व्यक्तित्व का निर्माण हो? हमने व्यक्तित्व निर्माण की क्लास में पढ़ा होगा, याद होगा आपको, पढ़ाया था जो बताया था कि व्यक्तित्व निर्माण के लिए साधना, स्वाध्याय, संयम, सेवा किया जाता है। सेवा अंतिम सबसे बड़ी बात सेवा, जिससे चुंबकीय व्यक्तित्व बनता है। सेवा सबसे बहुत महत्वपूर्ण विषय। तो सेवा करने के लिए अपने आप को पहले बनाना पड़ेगा, और एक बात, और दूसरी बात, सेवा कैसे की जाए? तो ये वर्कशॉप में यही बात आती है कि दे, देना, यज्ञ माने देना, दूसरों को देना, तो जिसमें जीवन जीने की विद्या सिखाई जाती है, ऐसा वर्कशॉप है ये, ऐसी कार्यशाला है। जब यज्ञ होता है तो यज्ञ की ऊर्जा वास्तव में प्राण ऊर्जा होती है, वो बढ़ती है। अब देखिए साइंटिफिक बात आ रही है, यज्ञ में पदार्थ मतलब प्रकाश, ध्वनि माने मंत्र और ऊर्जा माने अग्नि, ये तीन चीजें रहती संयुक्त रूप में। अभी पिछली स्लाइड में भी आया था, ये तीनों का प्रयोग होता है। तीनों जब मिलते हैं और मंत्रोच्चारण उसके साथ में हो रहा है तो प्रचंड ऊर्जा पैदा होती है और उन उन तीनों के मिलने से कई गुना उनकी जो क्षमता है वो बढ़ जाती है, हजार गुना क्षमता बढ़ जाती है। किसकी? उन पदार्थों की, उसकी ऊर्जा की क्षमता बढ़ जाती है। परिणाम ये होता है कि प्रचंड जीवनी शक्ति, प्राण शक्ति बढ़ती है।
बहुलीकरण का सिद्धांत काम करता है यज्ञ में, अर्थात थोड़ी मात्रा में भी जो आहुति दी जाती है हवन सामग्री की, औषधि की, तो वो संपूर्ण ब्रह्मांड को प्रभावित करती है। क्या होता बहुलीकरण का सिद्धांत? ऊर्जा का जो सूक्ष्मीकरण होता है जल करके, जब अग्नि में जल जाती है तो सूक्ष्मीकरण होकर के वो कई गुना बढ़ जाती है। आपने देखा होगा कि जब आग में मिर्ची डाल दी जाए, अगर व्यक्ति एक मिर्च स्वयं खाता है तो स्वयं प्रभावित होगा, हाई करेगा। लेकिन मिर्ची को अगर आप डाल देते हैं अग्नि में तो पूरा मोहल्ला परेशान हो जाएगा, खांसते छींकते परेशान हो जाएँगे। तो यही है बहुलीकरण का सिद्धांत। तो पदार्थ की भांति अपने विचारों का भी बहुलीकरण होता है, भावों का भी बहुलीकरण हो सकता है, उनको भी फैलाया जा सकता है। मतलब यज्ञ करते समय जिन विचारों और भावों को संकल्प करके उसमें छोड़ा जाता है, जिस उद्देश्य से किया जाता है यज्ञ, वो अपना प्रभाव दिखाता है। मंत्र मन को नियंत्रित करने की तकनीक है और उसका जब प्रयोग करते हैं यज्ञ में तो उसका प्रभाव इसी तरह से होता है। ये बहुलीकरण का सिद्धांत है। जो प्रयोग किए जाते हैं यज्ञ में, साकल्य है, जड़ी बूटी का मिश्रण है, तो वो रोग को नाश करता है, वातावरण का शोधन करता है, लोक मंगलकारी होता है। आम की लकड़ी जलाते हैं, आम की लकड़ी जलाते हैं, गुड़ जलता है, इसे फॉर्मिक एल्ट्री एल्ड्रीहाइड नाम का गैस उत्पन्न होता है। आपने सुना होगा कि भोपाल की गैस त्रासदी हुई थी 84 में, 1984, 85, 1984 में, तो सूरत में फ्लैग लोग फैल गया था एक महामारी में बचाव करने के लिए, वातावरण का विषैलापन दूर करने के लिए ये यज्ञ किया गया था। उस समय यज्ञ किया गया था, यज्ञ की धूम्र से ये सब कुछ ठीक हो गया था। यज्ञ में जो घी जलाया जाता है, शक्कर मीठा जलाया जाता है, गुड़ डाला जाता है, इनके जलने से विशेष प्रकार का धूम्र पैदा होता है, जिससे जितने भी हानिकारक जो विषाणु होते हैं वो सब शमन हो जाते हैं। और धूम्र से हमारे मानसिक ग्रंथियों पर प्रभाव पड़ता है, बीमारी दूर हो जाती है, हार्मोन्स का संतुलन बनता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है, सकारात्मक वातावरण बनते हैं, सकारात्मक वातावरण के तत्व को और कई गुना ज्यादा बढ़ा देते हैं। हवन सामग्री जब जलती है तो उसमें हर्बल मेडिसिन होता है चूंकि, तो उसका चिकित्सकीय प्रभाव होता है। हमारी शारीरिक मानसिक सब प्रकार के स्वास्थ्य का राज छुपा हुआ है, उसका अगर सर्वश्रेष्ठ तरीका अगर जानना है तो कहा जाता है यज्ञ है। क्यों? क्योंकि जब यज्ञ करते हैं तो उसके जो धूम्र होते हैं, उस धूम्र के परिणाम स्वरूप हमारे शरीर के भीतर वो जाता है। यज्ञ से औषधियों की सुगंधी होती है, रोगनाशक सुगंध होती है, वो नासिका में जाती है, वहां से वो रोमकूप में जाता है और फिर संपूर्ण शरीर फैल जाता है। इंजेक्शन जैसा प्रभाव उसका पड़ता है। और यज्ञ से जो बचा हुआ प्रसाद होता है उसको खाने से सारे कीटाणु विषाणु ये नष्ट होते हैं। दोनों प्रकार के प्रभाव होते हैं। तो यज्ञ के कितने प्रभाव बताए जाएं, समग्र उपचार देखना तो पता चलेगा। देखिए यज्ञ जहां होता है वहां पर जो पेड़ होते हैं, फलदार पेड़ या फसलें होती हैं किसानों के खेत में, उन पेड़ों में फल आने लग जाते हैं जहाँ जो पहले फल नहीं आने थे। जल की शुद्धि होती है, वायु की शुद्धि होती है, वातावरण में मिट्टी की शुद्धि हो जाती है। जहाँ यज्ञ करते हैं वहाँ पर जल रखा जाता है कलश में, उस जल को सबके ऊपर अभिसिंचित किया जाता है तो उसका प्रभाव पड़ता है। क्यों? क्योंकि जल जो है वो यज्ञ के में जो धूम्र होता है उसको अवशोषित कर लेता है, मंत्र के प्रभाव को अवशोषित कर लेता है, उसका प्रभाव पड़ता है। वातावरण की मिट्टी शुद्ध हो जाती है, जल प्रदूषण दूर हो जाता है, जल में जो केमिकल होते हैं वो परिवर्तित हो जाता है सकारात्मक तरीके से। यहाँ तक कि यज्ञ से मनुष्य के भीतर का जीन्स परिवर्तित हो जाता है। अनुवांशिक बीमारियाँ हैं लंबी चौड़ी कब से चल रही है, कोई कुष्ठ की बीमारी है, डायबिटीज है, उसका शमन होते देखा है। मित्रता के भाव से अगर आप हवन करें तो सामने वाले के भाव को परिवर्तित किए जा सकते हैं। ध्वनि तरंगों का इतना ज्यादा प्रभाव होता है कि अगर लगातार लगातार एक स्थान विशेष पर आपने चालीस दिन तक मान लीजिए यज्ञ किया किसी विशेष उद्देश्य से, तो उसका परिणाम आप पाए बिना नहीं रहेंगे। तो भारतीय संस्कृति में इसी कारण से तमाम जितने भी संस्कार हैं, पर्व त्योहार हैं, सबके साथ पारिवारिक खुशी में भी, गम में भी, कोई विशेष अवसर है तो यज्ञ करते हैं, दैनिक अग्निहोत्र करते हैं। इसके पीछे कारण यही, सब प्रकार की इससे फायदे होते हैं कुल मिलाकर के। और आज की स्थिति में जब इतने मनोविकार हैं, टेंशन है, डिप्रेशन है, उदासी है, निराशा है, चिंता, क्या क्या है न जाने, बचपन से लेकर के बालपन से लेकर के वृद्ध तक उनको देखे मनोविकार के सारे के सारे शिकार हैं। ऐसी स्थिति में अगर यदि हम यज्ञ को अपनाते हैं तो निश्चित रूप से ये यज्ञ जो है वो हमारे जीवन पद्धति में क्रांतिकारी परिवर्तन लाता है और हम सबसे निजात पा जाते हैं। इस यज्ञ को और गायत्री को किसी धर्म के साथ ना जोड़ा जाए, किसी धर्म, जाति, संप्रदाय के साथ में जोड़ करके अगर हम इसको देखेंगे तो हम इसके इतने जो चमत्कारिक प्रभाव हैं, इसके लाभ हैं जो हम मनुष्य मात्र के लिए दिए गए हैं, उससे हम वंचित रह जाएँगे। इसे तो वैज्ञानिक दृष्टिकोण से, मानवता के कल्याण के दृष्टिकोण से सोचा जाए तो निश्चित रूप से हम सब फायदा उठा सकते हैं, लाभ उठा सकते हैं। तो निवेदन है आप सबको, सबसे कि इस दृष्टिकोण से इसको हम समझें। आगे बात देखिए, हमारे व्यक्तित्व निर्माण की जब हम बात करते हैं, ये जो कन्या कौशल शिविर विशेष रूप से चल रहा है, हमारी कन्याओं के व्यक्तित्व को निर्माण करने की बात है, युवाओं को, युवतियों को अपने व्यक्तित्व का निर्माण करने की बात है। तो व्यक्तित्व निर्माण की इस यात्रा में देखें तो तीन स्तरों पर ये चलती है। हमारे तीन शरीर हैं, एक स्थूल शरीर है, एक सूक्ष्म शरीर है, एक कारण शरीर है। क्या है ये? स्थूल शरीर मतलब ये जो हाड़ मांस का पिंड है जो बाहर से हमें दिखाई देता है। इस स्थूल शरीर को भोजन दे करके, पानी दे करके, हवा के द्वारा उसको वायु दे करके ये किया, उसको पोषण दिया जाता है। बीमार पड़ जाते हैं तो दवा खिलाते हैं, थक जाता है तो विश्राम कराते हैं, और इसी स्थूल शरीर से कल्याणकारी कार्य हम करते हैं। ये स्थूल शरीर की बनावट को समझ करके, इनके कार्यों को समझ करके आप देख सकते हैं स्थूल शरीर, ठीक है। अब दूसरा आता है सूक्ष्म शरीर, अर्थात हमारा विचार। ये इसके बारे में लोग समझते ही नहीं है। स्थूल शरीर तो कुल सौ प्रतिशत में से केवल दस प्रतिशत है जो बाहर दिखाई देता है। हमारा फिजिक कैसा है, हमारे ये शरीर कैसा है, लंबे हैं, चौड़े हैं, नाटे हैं, मोटे हैं, कैसे हैं, ये तो बहुत थोड़ा सा है जिसके ऊपर हम सबसे ज़्यादा ध्यान देते हैं। लेकिन अधिकांश 90 परसेंट जो हमारा सूक्ष्म शरीर और कारण शरीर है। तो सूक्ष्म शरीर में विचार आता है। इस विचार शरीर को हम कैसे पुष्ट कर सकते हैं? जब तक हम विचार शरीर को ठीक नहीं करेंगे, जब तक हमारी भावनात्मक शरीर जो अंतःकरण होता है उसको ठीक नहीं करेंगे, तब तक हम पूरी तरह से न स्वस्थ हो सकते हैं, न तो हमारे व्यक्तित्व का निर्माण हो सकता है। सूक्ष्म शरीर, विचार, इसको कैसे बनाएँगे? स्वाध्याय के द्वारा, सत्संग के द्वारा और श्रेष्ठ विचारों की आपूर्ति जब हम करते हैं, तब जाकर के हमारा सूक्ष्म शरीर अर्थात हमारे विचार ठीक होते हैं। विचार ठीक होते हैं। अभी बात आई थी गायत्री के साथ में स्वाध्याय की बात हो रही थी, सद्बुद्धि की बात हो रही थी। गायत्री माने ज्ञान की देवी या ज्ञान की उपासना की जाती है। तो कहने का तात्पर्य यह है कि यदि हमें वास्तव में स्वस्थ होना है, यदि हमारे जीवन को सार्थक बनाना है, हमें अपने सूक्ष्म शरीर को भी ध्यान देना पड़ेगा, अर्थात अपने विचारों को ध्यान देना पड़ेगा। वस्तुतः इंसान वही है जैसे उसके विचार है। व्यक्ति दो काम करता है, एक सबसे पहले विचार करता है, दूसरा जैसा विचार होता है वैसे उसको क्रियान्वित करता है, तो स्थूल शरीर से क्रिया करता है वो। ये हमारा जो शरीर है, इंद्रियाँ हैं, वो हमारे हाथ बांधे नौकर की भांति होती हैं। जैसे हम विचार करते हैं, हमारे विचार मस्तिष्क में कौंधने के पश्चात जब उनको आदेश मिलता है तो इंद्रियाँ जो है वो तत्पर हो जाती हैं, वैसा ही खाने के लिए, वैसी पढ़ने के लिए, वैसी चलने के लिए, उसी स्थान पर जाने के लिए, वैसा बोलने के लिए अपने आप उनकी सेवा में हाजिर हो जाती है। मुख्य जो एक उनको जो चलाता है, संचालित करने वाला जो होता है, जो ड्राइवर का काम करता है, वो ड्राइवर कौन है वास्तव में? वो है विचार हमारा। यदि विचार सही है तो वास्तव में हम सही कार्य कर पाएँगे, सही दिशा में जा पाएँगे। यदि विचार दूषित हुए, यदि विचार घटिया हुए, यदि किसी प्रकार से विचार हमारे नेगेटिव हुए, मतलब हमारे सारे क्रियाकलाप और हमारा जीवन नेगेटिविटी में उसके चपेट में आएगा। इस विचार को ठीक कैसे किया जाए? तो उसके लिए है नित्य प्रति स्वाध्याय करना, सत्संग का अवलंबन लेना। और जब हम स्वाध्याय सत्संग करते हैं तो श्रेष्ठ विचार हमारे मस्तिष्क में आता है और हमारे विचार की, श्रेष्ठ विचारों की जब आपूर्ति हो पाती है, तब हम, हमारा जीवन तब ये सही दिशा में चल पाता है। तो ये ड्राइवर है हमारा ये विचार। जैसे विचार होंगे वैसे ही हमारा जीवन होगा। और कारण शरीर देख रहे हैं आप तीसरा, अंतःकरण भावनाएँ, मतलब हमारा अं, हमारे अंत में भावनाएँ कैसी है, शुद्ध है, अशुद्ध है, क्रोध के भाव, प्रेम के भाव, संवेदनशील होना, किसी के लिए षड्यंत्र रचना, ये सब भावनाओं के वहाँ से शुरुआत होती है। वास्तव में भावनाएँ पहले है, जैसी भावनाएँ होती हैं उन भावनाओं के आधार पर विचार पैदा होता है और जैसे विचार होते हैं वैसे कार्य होता है। तो इन तीनों शरीरों पर जब हम ध्यान देंगे तब जाकर के हमारे व्यक्तित्व का निर्माण होगा, हमारा जीवन संवर पाएगा। मेरा इशारा इस बात की ओर है कि हम क्या करें अपने आदत को बनाने के लिए, अर्थात अपने श्रेष्ठ विचारों को बनाने के लिए, वो है स्वाध्याय। स्वाध्याय का मतलब क्या होता है पहले ये समझे हम। स्वाध्याय का मतलब होता है स्व अध्याय, स्वयं का अध्ययन करना।
स्वयं का अध्ययन भी किया जाता है क्या? बस इसी की कमी रह जाती है। हम तमाम प्रकार के बाहरी विषयों का अध्ययन करते हैं, physics, chemistry, social science, medical science, engineering, सबकी पढ़ाई करते हैं, बड़े-बड़े हुनर सीखते हैं, बड़ी-बड़ी प्रतिभाएं सीखते हैं और तमाम प्रकार की शिक्षा।